हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए chana daal की तड़का की recipe लेकर आई हूँ, जिसे chana daal का फ्राई भी बोलते हैं। तो ये मैं आज कढ़ाई में बनाऊंगी। कुकर में तो आप लोग बहुत बार खाए होंगे, एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं। तो इसके लिए एक कटोरी chana daal, जिसे दो घंटा के लिए मैं भिंगा कर ली हूँ, और ये एक से दो बारीक कटी हुई प्याज, एक मीडियम साइज की टमाटर बारीक कटी हुई, थोड़ी सी लहसुन और एक से दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, थोड़ी सी अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। फ़ोरन में मैंने तेज़पत्ता, जीरा, सूखी लाल मिर्च और ये मेथी के कुछ दाने लिए हैं। सूखी मसाले में धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर और ये लाल मिर्च का पाउडर। एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल लेंगे और तेल गर्म होने पर इसमें फ़ोरन डाल देंगे और इसी टाइम पे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। इसे थोड़ा सा पकने के बाद इसमें हरी मिर्च, लहसुन और ये बारीक कटी हुई प्याज को डाल देना है और इसे चलाते हुए भुनना है। इसे तब तक भुनना है जब तक कि इसमें गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। जब इसमें कलर आ जाएगा तब इस टाइम पे अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। इसे चलाते हुए भुनेंगे। थोड़ी देर भुनने के बाद इसमें कटी हुई टमाटर को डाल देंगे और इसे भी चलाते हुए भुनेंगे। इस टाइम पे हमारा गैस का फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए, जिससे हमारी फ़ोरन जले ना। और इसी टाइम पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और जो हमने सूखी मसाले तैयार किए हुए थे ये इसमें डाल देना है और इसे चलाते हुए थोड़ी देर भुनना है। अब ये हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है तो इस टाइम पे हम भींगी हुई chana daal को डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट तक चलाते हुए थोड़ी सी भून लेना है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसी टाइम पे हम किसी पतीला में थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए डाल देंगे, क्योंकि हम इसमें गर्म पानी का यूज करेंगे, इसमें ठंडा पानी का यूज ना करें। ठंडा पानी के यूज करने से ये जो है chana daal थोड़ा लेट से पकता है। अब हमारा chana daal भुन चुका है तो इस टाइम पे हम गर्म पानी डाल देंगे और इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे क्योंकि कढ़ाई में थोड़ा लेट से पकता है और कुकर में जल्दी पक जाता है, लेकिन कढ़ाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो एक बार ज़रूर आप इस तरीके से ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। पानी डालने के बाद इसे एक बार चला लेना है और इसे किसी प्लेट से ढक देना है। दस से पंद्रह मिनट तक इसे पकने देंगे और बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए रहना है, जिससे कि हमारी chana daal नीचे से जले ना। और बीच में इसे इस तरीके से चेक कर लेना है कि ये पूरी तरह से पकी है या फिर नहीं। इस टाइम पे इसे किसी बॉल या प्लेट में निकाल लेना है और इसे धनिया की पत्ती से गार्निश कर देनी है। अब ये हमारी chana daal सर्व करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो आप इसे रोटी, पराठा या चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। इसे आप जीरा राइस के साथ भी खा सकते हैं। ये जीरा राइस के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये जब कढ़ाई में बनी हो तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा रहता है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे बनने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा कुकर के अपेक्षा, लेकिन ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहता है।
तो आप लोगों को ये recipe कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो आप लोग अपने घर पे भी ट्राई कीजिएगा।
और अच्छी बने तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। और हाँ, जाते जाते मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। Thank you.